इकाई आठ, ग्राफ की समझ नॉलेज ऑफ़ ग्राफ ग्राफ क्या है? ग्राफ दो भिन्न राशियों या चरों के बीच के संबंध को तथा एक राशि में हुए परिवर्तन का प्रभाव दूसरे राशि पर क्या पड़ता है को दिखाने की एक चित्रीय विधि है। इन दो राशियों को कोऑर्डिनेट तल पर दोनों अक्षों से निरूपित किया जाता है और इनके संबंध को दोनों अक्षों के बीच विभिन्न वक्रों से दर्शाया जाता है। दोनों अक्षों में क्षैतिज अक्ष को सामान्यतः एक्स अक्ष तथा ऊर्ध्वाधर अक्ष को वाई अक्ष कहते हैं। जैसे दो संख्याएँ ए और बी इस तरह है कि ए बी के वर्ग के बराबर है तो उनके बीच के संबंध को यहाँ ग्राफ से निरूपित किया गया है। ये इस प्रकार है, एक एक, दो, चार, तीन, नौ, चार, सोलह। अर्थात एक ग्राफ दो भिन्न राशियों के पारस्परिक परिवर्तनों का प्रदर्शन है। दोनों राशियों के बीच के संबंध के आधार पर ग्राफ दो प्रकार के हो सकते हैं। एक, प्रत्यक्ष विचरण, दो, प्रतिलोम विचरण। एक, प्रत्यक्ष विचरण। यदि पहली राशि के बढ़ने पर दूसरी राशि बढ़े तथा पहली के घटने पर दूसरी राशि भी घटे तो इसे प्रत्यक्ष विचरण कहते हैं। अर्थात दोनों राशियों के परिवर्तन की दिशा समान होती है। जैसे यहाँ दर्शाया गया है, एक आरेख में ग्राफ सीधी रेखा में बढ़ रहा है और दूसरे में वक्र रूप में। चूँकि किसी भी एक अक्ष पर मूल बिंदु O से दूर जाने पर वो राशि बढ़ती है, अतः प्रत्यक्ष विचरण की स्थिति में ग्राफ हमेशा x अक्ष तथा y अक्ष दोनों से दूर जाता रहेगा। जैसे उपरोक्त चित्र में ग्राफ ए, बी और सी तीनों प्रत्यक्ष विचरण के उदाहरण हैं। कृपया ग्राफ के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। पृष्ठ 110। दो, प्रतिलोम विचरण। यदि दो राशियाँ इस प्रकार हों कि पहली राशि के बढ़ने पर दूसरी राशि घटे तथा पहली राशि के घटने पर दूसरी राशि बढ़े तो उसे प्रतिलोम विचरण कहते हैं। अर्थात दोनों राशियों के परिवर्तन की दिशाएँ विपरीत होती हैं, जैसे यहाँ दर्शाया गया है। अतः प्रतिलोम विचरण के ग्राफ में ग्राफ मूल बिंदु से आगे बढ़ने पर x अक्ष के नज़दीक आता जाता है। अब ग्राफों के बारे में हम इतनी बातें जानते हैं। एक, क्षैतिज अक्ष एक्स अक्ष तथा ऊर्ध्वाधर अक्ष वाई अक्ष जिस बिंदु पर एक दूसरे को काटते हैं उसे मूल बिंदु कहते हैं। इस बिंदु पर दोनों राशियों का मान शून्य होता है। दो, क्षैतिज अक्ष पर दाईं ओर बढ़ने पर तथा ऊर्ध्वाधर अक्ष पर बाईं ओर बढ़ने पर अर्थात मूल बिंदु से दूर जाने पर प्रदर्शित राशि का मान बढ़ता है। कुछ विशेष प्रकार के ग्राफ। एक, एक्स अक्ष के समानांतर ग्राफ। एक्स अक्ष के समानांतर एक सरल रेखा हो तो ये दिखाता है कि चाहे एक्स में कुछ भी परिवर्तन क्यों ना हो, वाई नहीं बदलता है, अर्थात एक्स के किसी भी मान के लिए वाई का मान नियत रहता है, अर्थात ये y बराबर के समीकरण द्वारा दिखाया जा सकता है।
यहाँ x अक्ष के समानांतर एक सीधी रेखा में ग्राफ है। दो, y अक्ष के समानांतर ग्राफ। ये ग्राफ ये दर्शाता है कि y के किसी भी मान के लिए x का मान नियत रहता है, अर्थात इसका समीकरण x बराबर k होगा। यहाँ पर ग्राफ y अक्ष के समांतर है। तीन, वर्धमान ग्राफ। यदि राशि x में वृद्धि के साथ राशि y में भी वृद्धि हो तो इसे वर्धमान ग्राफ कहते हैं। यहाँ इसके कुछ उदाहरण दर्शाए गए हैं। एक ग्राफ में सीधी रेखा में ग्राफ बढ़ रहा है, दूसरे में वक्र रूप में ऊपर की ओर और तीसरे ग्राफ में नीचे की ओर वक्र रूप में है। वर्धमान ग्राफ भी निम्न प्रकार के हो सकते हैं। एक आनुपातिक ग्राफ। यदि ग्राफ एक सरल रेखा में वर्धमान होता है, अर्थात x में वृद्धि के साथ y में वृद्धि का अनुपात निश्चित होता है तो इसे समीकरण y बराबर mx से दर्शाया जा सकता है। यहाँ सीधी रेखा में ग्राफ है। पृष्ठ 111। बी चरघातांकी वर्धमान ग्राफ। यदि ग्राफ ये दिखाए कि x में वृद्धि के साथ y में घातांकीय रूप से वृद्धि होती है तो इसे चरघातांकीय वर्धमान ग्राफ कहते हैं। अर्थात इस ग्राफ में x के सापेक्ष y के परिवर्तन की दर परिवर्तनशील होती है। इसे y बराबर x to the power n से दर्शाया जा सकता है। जैसे ग्राफ A और B दोनों चरघातांकी वर्धमान ग्राफ हैं। ग्राफ A बताता है कि x के सापेक्ष y के बढ़ने की दर भी बढ़ रही है, जबकि ग्राफ B बताता है कि x के सापेक्ष y के बढ़ने की दर घट रही है। कृपया सभी ग्राफ के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। चार, ह्रासमान ग्राफ। यदि राशि x में वृद्धि के साथ राशि y में कमी आए तो इसे ह्रासमान ग्राफ कहते हैं। ये भी आनुपातिक या चार घातांकी ह्रासमान ग्राफ हो सकता है। उदाहरण एक, दिए गए ग्राफ में एक व्यक्ति की प्रतिदिन की आय को दर्शाया गया है। बताइए कि किस समय अंतराल में उसकी आय निश्चित रही। ग्राफ इस प्रकार है। ए बढ़ी है, बी में घटी है, सी में फिर बढ़ी है, डी में लगभग वही है और ई में फिर थोड़ी बढ़ी है। विकल्प A B B O A C C D D D E. हल, चूँकि समय अंतराल सी डी के लिए आय समय ग्राफ x के अक्ष के समांतर है, अर्थात सी डी समय के लिए आय का मान नियत है। उदाहरण दो, एक मजदूर की मजदूरी पहले दिन की दस रुपये, दूसरे दिन की पच्चीस रुपये, तीसरे दिन की पैंतालीस रुपये, चौथे दिन की सत्तर रुपये है और इसी प्रकार बढ़ती है। इसकी आय और समय का ग्राफ कैसा होगा? हल, चूँकि यहाँ प्रतिदिन आय बढ़ रही है अतः ग्राफ वर्धमान होगा। चूँकि आय में वृद्धि की दर भी बढ़ रही है, जैसे पंद्रह रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये, डॉट डॉट डॉट, अतः ग्राफ चरघातांकी वर्धमान होगा। ग्राफ इस प्रकार होगा, वक्र रूप में ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा। पृष्ठ 112।
गति एवं दिशा से संबंधित ग्राफ। सामान्यतः हमने ग्राफों के बारे में आंकड़ा विश्लेषण के ग्राफ की समझ में पूरे विस्तार से पढ़ा है। फिर प्रथम दृष्टया प्रश्न ये उठता है कि गति एवं दिशा से संबंधित ग्राफों को अलग से पढ़ने की क्या आवश्यकता है? क्या हम यहाँ ग्राफों की कुछ नई विशेषताओं के बारे में समझेंगे या गति एवं दिशा के बारे में कुछ नई अवधारणाएँ सीखेंगे? इस अध्याय का मूल उद्देश्य गति, समय, दूरी, विस्थापन इत्यादि अवधारणाओं को ग्राफ पर प्रदर्शित करना है। स्पष्ट है कि ये अध्याय ग्राफ की जानकारी और गति, दूरी, विस्थापन, समय इत्यादि की जानकारी दोनों की अपेक्षा करता है। आइए हम इन चीज़ों को समझते हैं। गति, यदि कोई वस्तु अपनी स्थिति में परिवर्तन लाती है तो हम कहते हैं कि वो गतिशील है। जैसे यदि एक व्यक्ति बिंदु ए से बी तक गया तो वो गति कर रहा है। विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट, इसे डी से प्रदर्शित किया जाता है। किसी गतिशील वस्तु के आरंभिक बिंदु एवं अंतिम बिंदु के बीच के अंतर को उसका विस्थापन कहते हैं। जैसे यहाँ जो चित्र दिया गया है उस चित्र में गतिशील व्यक्ति का विस्थापन बराबर बिंदु ए से बी की दूरी बराबर डी। उदाहरण एक, निम्न स्थितियों में गतिशील वस्तु का विस्थापन बताइए यदि बिंदु ए और बी के बीच की दूरी 10 सेंटीमीटर है। विकल्प ए, एक सीधी रेखा में ए से बी तक की दूरी डी बराबर 10 सेंटीमीटर। बी, वृत्ताकार रास्ता, यहाँ भी विस्थापन बराबर ए और बी के बीच की दूरी, इसलिए डी बराबर 10 सेंटीमीटर। सी, जिगजैग रास्ता, यहाँ भी विस्थापन बराबर ए और बी के बीच की दूरी बराबर डी बराबर 10 सेंटीमीटर। डी, वृत्ताकार रास्ता, यहाँ भी विस्थापन ए से ए की दूरी, क्योंकि वो वस्तु ए से चलना शुरू करके वापस ए पर ही पहुँची है, बराबर डी बराबर ज़ीरो। दूरी डिस्टेंस एस, किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते की माप को दूरी कहते हैं, जैसे उपरोक्त उदाहरण एक के विभिन्न स्थितियों में दूरी निकालते हैं। पृष्ठ 113। पहली स्थिति में यहाँ दूरी बराबर विस्थापन, क्योंकि वस्तु सीधी रेखा में चली है, अतः रास्ते की माप बराबर प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु के बीच की दूरी बराबर 10 सेंटीमीटर। विकल्प बी में अर्धवृत्ताकार रास्ते से ए से बी तक दूरी तय हुई है, यहाँ दूरी बराबर अर्धवृत्ताकार रास्ते की माप बराबर पाई आर बराबर पाँच पाई सेंटीमीटर। सी, इस स्थिति में दूरी को किसी ज्यामितीय विधि से माप करना अव्यावहारिक है क्योंकि जिगजैग मोशन है। डी, वृत्ताकार पथ है। इस स्थिति में तय दूरी बराबर वृत्त की परिधि बराबर दो पाई आर बराबर दो पाई गुणा पाँच बराबर दस पाई सेंटीमीटर। नोट, विस्थापन या डिस्प्लेसमेंट एक सदिश राशि वेक्टर क्वांटिटी होती है, जबकि दूरी अदिश राशि स्केलर क्वांटिटी होती है। चाल स्पीड, किसी गतिशील वस्तु द्वारा प्रति इकाई समय में तय दूरी को इसकी चाल कहते हैं। अर्थात अगर वस्तु टी समय में एस दूरी तय करती है तो उसकी चाल बराबर एस बटे टी।
वेग वेलोसिटी। किसी गतिशील वस्तु द्वारा प्रति इकाई समय में किए गए विस्थापन को वेग कहते हैं, अर्थात वेग v बराबर d बटे टी। नोट, चूँकि दूरी एक अदिश राशि है, अतः चाल भी एक अदिश राशि है तथा चूँकि विस्थापन एक सदिश राशि है, अतः वेग भी एक सदिश राशि होगी। अर्थात अगर कोई गतिशील वस्तु समान समय में समान दूरी तय कर रही है तो उसकी चाल नियत है, जबकि ये ज़रूरी नहीं है कि उसका वेग भी नियत हो। उसका वेग नियत होने के लिए गति की दिशा भी अपरिवर्तनीय रहना ज़रूरी है। विस्थापन और दूरी को जानने के बाद निम्न बिंदु महत्वपूर्ण हैं। एक, चूँकि विस्थापन गति के प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच का अंतर है, अतः गति के दौरान ऐसा हो सकता है कि विस्थापन पहले बढ़े, फिर घटे और फिर शून्य हो जाए। जबकि दूरी एक बार बढ़ने के बाद घट नहीं सकती, क्योंकि दूरी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते की माप होती है। जैसे ए से बी दस, बी से सी दस, सी से डी दस सेंटीमीटर। यदि राम बिंदु ए से चलना शुरू करता है तो ए से डी की तरफ़ जाने के दौरान डी ए बी बराबर दस, डी ए सी बराबर बीस, डी ए डी बराबर तीस। फिर वापस लौटने के दौरान डी ए सी बराबर बीस, डी ए बी बराबर दस, डी ए ए बराबर ज़ीरो। जबकि दूरी ए से डी की तरफ़ जाने के दौरान एस ए बी बराबर दस, एस ए सी बराबर बीस, एस ए डी बराबर तीस। फिर वापस लौटने के दौरान एस ए सी बराबर चालीस, एस ए बी बराबर पचास, एस ए ए बराबर साठ। पृष्ठ एक सौ चौदह। दो, अगर आपको उपरोक्त उदाहरण में अर्थात राम के बिंदु ए से यात्रा शुरू करके बी सी डी होते हुए वापस बिंदु ए तक आने में यात्रा के पूर्वार्ध में अर्थात ए से डी तक जाने में राम की चाल बराबर राम के वेग की माप, क्योंकि तय दूरी और विस्थापन दोनों बराबर हैं। लेकिन ए से डी तक जाने के बाद जो ही वो वापस मुड़ता है, उसकी गति की दिशा बदल जाती है और उसका वेग परिवर्तित हो जाता है। उदाहरण एक, यदि एक बच्चा बिंदु P से दौड़ना शुरू करता है, वहाँ से वो Q पर जाता है, फिर वहाँ से R पर और R से S पर जाता है। S से वो वापस पुनः P पर पहुँच जाता है। यदि दूरी PQ, QR, RS तथा SP चारों बराबर है तथा इन्हें तय करने में उसे समय भी समान लगता है तो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इस प्रकार होंगे। ए, यात्रा के दौरान उसकी चाल नियत रहती है क्योंकि समान दूरियाँ समान समय में तय हो रही हैं। बी, यात्रा के दौरान उसका वेग बदलता रहता है क्योंकि उसकी गति की दिशा बदलती जाती है। सी, यात्रा के दौरान उसकी दूरी बढ़ती जाती है। डी, यात्रा के दौरान उसका विस्थापन पहले बढ़ता है, फिर घटता है और अंत में शून्य हो जाता है। नोट, इसी प्रकार एक वृत्ताकार रास्ते पर गतिशील वस्तु का वेग हमेशा बदलते रहता है क्योंकि इसकी गति की दिशा हमेशा बदलती रहती है। आइए अब हम ग्राफ की कुछ विशेषताओं को समझते हैं।
ग्राफ की ढाल स्लोप। यदि ग्राफ एक सरल रेखा में हो तो उसके किन्हीं दो बिंदुओं x1, y1 और x2, y2 के y निर्देशांकों के अंतर और x निर्देशांकों के अंतर के अनुपात को उस ग्राफ की ढाल कहते हैं। ग्राफ की ढाल m बराबर y2 minus Y one बटे x2 minus x one. अतः अगर वो सरल रेखा ग्राफ मूल बिंदु से गुजरे तो m बराबर y2 minus zero बटे x2 minus zero बराबर y2 बटे x2 बराबर y बटे x। यदि ग्राफ एक सरल रेखा न होकर एक वक्र हो तो ग्राफ किसी एक हिस्से की ढाल हम उस हिस्से के प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु को मिलाने वाली रेखा की ढाल से बताते हैं। यहाँ m बराबर y two minus Y one बटे x two minus x one. इसे भी यहाँ ग्राफ रूप में दर्शाया गया है। कृपया सभी ग्राफों के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। उदाहरण दो, यहाँ एक आरेख है। इसमें एक गतिशील वस्तु का चाल समय आरेख दर्शाया गया है, तो उसका दूरी समय आरेख खींचिए। ये आरेख x अक्ष के समानांतर है। ग्राफ में x अक्ष पर समय और y अक्ष पर चाल है। चूँकि यहाँ चाल समय ग्राफ x अक्ष समय अक्ष के समानांतर है, अर्थात उसका मान नियत है, अर्थात वस्तु एक समान चाल से गतिशील है। अतः तय दूरी समय के साथ बढ़ती जा रही है। अतः इस चाल समय आरेख का दूरी समय आरेख आनुपातिक वर्धमान ग्राफ होगा। इस ग्राफ में x अक्ष पर समय और y अक्ष पर दूरी है और ये एक सीधी रेखा में बढ़ता है। चूँकि चाल बराबर दूरी बटे समय बराबर दूरी माइनस समय आरेख की ढाल, दूरी बराबर चाल गुणा समय बराबर चाल समय आरेख का क्षेत्रफल। अतः एक अगर चाल समय ग्राफ ऐसा है तो दूरी समय के साथ बढ़ रही है, अर्थात दूरी समय ग्राफ निम्न होगा। ग्राफ के x अक्ष पर समय और y अक्ष पर चाल है तो x अक्ष के समांतर ग्राफ होगा, और यदि x अक्ष पर समय और y अक्ष पर दूरी है तो ये x अक्ष से दूर होता जाएगा, सीधी रेखा में आगे बढ़ेगा। पृष्ठ 115। उदाहरण दो, अगर चाल समय ग्राफ यहाँ दर्शाए गए अनुसार हो, ये ग्राफ इस प्रकार है। इसके x अक्ष पर दो बिंदु हैं t1 और t2 और y अक्ष पर चाल है, तो इसका अर्थ है कि चाल हमेशा शून्य रही है, अर्थात गति शुरू होने के समय दूरी जितनी थी उतनी ही रहती है, क्योंकि यहाँ चाल समय आरेख के नीचे का क्षेत्रफल शून्य है। अतः इस ग्राफ का दूरी समय ग्राफ इस प्रकार होगा। इसके x अक्ष पर समय और y अक्ष पर दूरी होगी और t1 और t2 के मध्य सीधी रेखा x अक्ष के समांतर होगी।
तीन, अगर चाल समय ग्राफ आनुपातिक वर्धमान हो, जिसमें x अक्ष पर समय और y अक्ष पर चाल है और x के सापेक्ष बढ़ता जा रहा है ग्राफ सीधी रेखा में तो इसका तात्पर्य है कि चाल समय के साथ बढ़ रही है, अर्थात तय की दूरी समय के साथ बढ़ रही है। लेकिन साथ ही दूरी के बढ़ने की दर भी बढ़ रही है, अर्थात दूरी समय ग्राफ चर घातांकी वर्धमान ग्राफ होगा। अतः दिए गए चाल समय ग्राफ का दूरी समय ग्राफ इस प्रकार होगा। इसके x अक्ष पर समय और y अक्ष पर दूरी है और ये वक्र रूप में बढ़ेगा। उदाहरण तीन, एक मोटरसाइकिल सवार का चाल समय आरेख यहाँ दर्शाया गया है, उसका दूरी समय आरेख खींचिए। यहाँ x अक्ष पर समय और y अक्ष पर चाल है और x अक्ष पर क्रमशः तीन बिंदु हैं T1, T2 और T3। मूल बिंदु से T1 तक ग्राफ x अक्ष के समांतर है। T1 से T2 नहीं दर्शाया गया है, T2 से बढ़ता हुआ सीधी रेखा में T3 तक है। कृपया सभी ग्राफ्स के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। हल उपरोक्त ग्राफ में प्रदर्शित गति की दूरी का समय आरेख होगा। इसके x अक्ष पर समय सेकंड में और y अक्ष पर दूरी मीटर में है। T1, T2 और T3 x अक्ष पर बिंदु हैं। T1 तक मूल बिंदु से सीधी रेखा में ग्राफ बढ़ा है। T1 से T2 समांतर है x अक्ष के और फिर T2 से T3 तक वक्र रूप में ऊपर बढ़ा है। अभी तक चाल समय ग्राफ से दूरी समय ग्राफ में बदलने की जो विधियाँ बताई जा रही थीं, हम उन्हीं विधियों को विपरीत नियम को पालन करते हुए दूरी समय ग्राफ से चाल समय ग्राफ भी खींच सकते हैं। जैसे उदाहरण चार, एक गतिशील वस्तु का दूरी समय आरेख यहाँ चित्र में प्रदर्शित किया गया है, इसका चाल समय ग्राफ खींचिए। इसके x अक्ष पर समय सेकंड में और y अक्ष पर दूरी मीटर में है। यहाँ बिंदु x अक्ष पर क्रमशः एक, दो, तीन, चार, पाँच हैं। शून्य से एक कोई ग्राफ नहीं है। एक से तीन सीधी रेखा में ग्राफ बढ़ा है। तीन से चार स्टेबल है x अक्ष के समानांतर और चार से पाँच में वक्र रूप में बढ़ा है। कृपया ग्राफ के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। पृष्ठ 116। हल स्पष्टतः समय शून्य से पाँच तक का चाल समय आरेख निम्न होगा। क्योंकि समय शून्य से एक तक तय दूरी बराबर शून्य, अतः चाल बराबर शून्य। समय एक से तीन तक दूरी का ग्राफ नियत ढाल वाला आनुपातिक वर्धमान है, अतः चाल का एक नियत मान है और चाल बराबर दूरी समय ग्राफ की ढाल बराबर दो माइनस शून्य बटे तीन माइनस एक बराबर एक मीटर प्रति सेकंड। समय तीन से चार तक तय दूरी बढ़ रही है, अतः चाल बराबर शून्य। समय चार से पाँच तक चूँकि दूरी चर घातांकी रूप से बढ़ रही है, अतः चाल वर्धमान होगी। यहाँ इसे ग्राफ रूप में दर्शाया गया है।
उदाहरण पाँच। निम्न चित्र में दो व्यक्तियों द्वारा की गई गति का चाल समय आरेख प्रदर्शित किया गया है। किस व्यक्ति द्वारा तय की गई दूरी अधिक है? ग्राफ इस प्रकार है, इसके एक्स अक्ष पर समय और वाई अक्ष पर चाल है। ए के लिए चाल वर्धमान है, अर्थात सीधी रेखा में एक्स अक्ष के विरुद्ध बढ़ी है और बी में वक्र है। कृपया अधिक जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। हल ए ने ज़्यादा दूरी तय की क्योंकि ए के चाल समय आरेख के पीछे का क्षेत्रफल ग्रेटर देन के चाल समय आरेख के नीचे का क्षेत्रफल, इसलिए ए द्वारा तय दूरी ग्रेटर देन बी द्वारा तय दूरी। नोट, अब तक हमने जितनी भी बातें चाल दूरी समय के आरेख के बारे में समझी हैं, वो वेग विस्थापन समय के आरेख के बारे में भी लागू होंगी, जैसे वेग समय आरेख के नीचे का क्षेत्रफल बराबर विस्थापन और विस्थापन समय आरेख की ढाल बराबर वेग। अभ्यास प्रश्न प्रश्न एक, यहाँ दिए गए चार आयु pyramid A B C D अलग अलग चार देशों को निरूपित करते हैं। उन पर विचार कीजिए। ये प्रश्न सी एस ए टी 2011 का है, परंतु इसे वर्णन करना संभव नहीं है क्योंकि ये चित्र रूप में है। कृपया आप इसके लिए अपने विषय विशेषज्ञ से संपर्क कीजिए। प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक घटती जनसंख्या को इंगित करता है? विकल्प A B B C C D D. सही उत्तर है विकल्प सी सी। हल, दिए गए चारों ग्राफों में ग्राफ ए, बी, सी और डी में आयु बढ़ने के साथ जनसंख्या में उस आयु वर्ग का प्रतिशत घटता जा रहा है, अर्थात इन तीनों देशों में बच्चों की जनसंख्या ज़्यादा है, अर्थात जनसंख्या बढ़ रही है। केवल ग्राफ सी में ग्राफ ऊपर मोटा और नीचे पतला है, अर्थात बाल जनसंख्या कम है, अर्थात जनसंख्या घट रही है। प्रश्न दो, यहाँ दिए गए चित्र में नामतः ए बी सी डी चार वक्र प्रस्तुत हैं। चित्र का अध्ययन कीजिए और यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये प्रश्न सी एस ए टी दो हज़ार ग्यारह का है। ग्राफ का वर्णन करना संभव नहीं है, आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। प्रश्न है, इनमें से कौन सा वक्र चार घातांक की वृद्धि को इंगित करता है? विकल्प A B B C C D D. सही उत्तर है विकल्प सी सी। व्याख्या, वक्र सी चरघातांक की वृद्धि को दर्शा रहा है। प्रश्न तीन, निम्न आरेखों पर विचार कीजिए। एक्स पुरुष एक स्थिर चाल से कार्य करता हुआ एक विशेष कार्य को वाई दिन में पूरा करता है। इन आरेखों में से कौन सा एक एक्स और वाई के बीच संबंध दर्शाता है? चित्रों का वर्णन करना संभव नहीं है, कृपया आप अपने शिक्षक से मदद लीजिए। विकल्प ए आरेख एक, बी आरेख दो, सी आरेख तीन, डी आरेख चार। सही उत्तर है विकल्प डी आरेख चार।
हल, चूँकि पुरुषों की संख्या बढ़ने पर दिनों की संख्या घटेगी, अर्थात x अनुक्रमानुपाती एक बटे वाई या व्युत्क्रमानुपाती संबंध, अतः उपयुक्त ग्राफ चार होगा। पृष्ठ 117 प्रश्न चार, निम्न में कौन सा वक्र एक योजनाबद्ध सुव्यवस्थित शहर की जनसंख्या वृद्धि को दर्शाता है? ग्राफ का वर्णन करना संभव नहीं है, आप अपने शिक्षक से मदद लीजिए। विकल्प A B B, C C, D D. सही उत्तर है विकल्प सी सी। व्याख्या, जब तक कोई बीमारी, महामारी या जनसंख्या घटने का कोई आकस्मिक कारण जैसे युद्ध इत्यादि न हो, जनसंख्या वृद्धि का ग्राफ घातांकीय ही होता है। प्रश्न पाँच, अर्थशास्त्र का एक प्रसिद्ध नियम है, मांग बढ़ने पर मूल्य घटता है। इस कथन का ग्राफीय निरूपण कैसा होगा? यहाँ इन्हें चित्र रूप में दर्शाया गया है जिनका वर्णन नहीं हो सकता। कृपया इस प्रश्न के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार है, मांग बढ़ने पर मूल्य बढ़ता है, अर्थात मांग अनुक्रमानुपाती मूल्य, इसलिए मांग वीएस मूल्य का ग्राफ एक रैखिक वर्धमान ग्राफ होगा। प्रश्न छह, अर्थशास्त्र का एक नियम मांग बढ़ने पर मूल्य घटता है, इस कथन का ग्राफीय निरूपण कैसा होगा? कृपया इन सभी ग्राफों के विषय में आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए, इनका वर्णन नहीं हो सकता है। इसका उत्तर है, मांग बढ़ने पर मूल्य घटता है, अर्थात मांग अनुक्रमानुपाती एक बटे मूल्य, अर्थात मांग और मूल्य में व्युत्क्रमानुपाती संबंध होगा। प्रश्न सात, हमारी कंपनी को नए प्रोजेक्ट मिलने से हमारा कार्यभार फिर से घातांकीय घातीय रूप से बढ़ रहा है। निम्न में से कौन सा ग्राफ इसे पूर्णतः निरूपित करता है? कृपया ग्राफ के विषय में जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। इसका उत्तर दिया गया है, हमारा कार्यभार फिर से बढ़ रहा है, अर्थात पहले से भी हमारा कार्यभार कुछ था और अब ये घातीय रूप से बढ़ रहा है, अतः सही आरेख बी है। प्रश्न आठ, ए अपने घर से अपने मित्र बी के घर जाता है, फिर वहाँ से वो खेल के मैदान तक जाता है, जहाँ से वो ट्यूशन जाता है। निम्न में से कौन सा दूरी समय ग्राफ उसके बी के घर से खेल के मैदान तक की गति को प्रदर्शित करता है, यदि वो किसी भी जगह पर रुका नहीं हो? इन सभी को यहाँ ग्राफ रूप में दर्शाया गया है, जिनका वर्णन संभव नहीं है। आप अपने मित्र से संपर्क कीजिए। इसका उत्तर दिया गया है, ए अपनी यात्रा अपने घर से शुरू करता है, अर्थात जब वो बी के घर पहुँचता है तब तक वो कुछ दूरी तय कर चुका है और कुछ समय भी बीत चुका है, अर्थात बी के घर से शुरू होने वाले ग्राफ का आरंभिक बिंदु दोनों अक्षों से दूर होगा।
पृष्ठ 118 प्रश्न नौ, उपरोक्त प्रश्न में कौन सा ग्राफ उसके अपने घर से बी के घर तक की गति को प्रदर्शित करता है? कृपया ग्राफ का वर्णन संभव नहीं है, अतः आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। इसका उत्तर दिया है, अगर ए को अपने घर से बी के घर तक की यात्रा का ग्राफ खींचा जाए तो स्पष्टतः वहाँ दूरी भी शून्य होगी और समय भी शून्य होगा, अर्थात ग्राफ मूल बिंदु से शुरू होगा। प्रश्न दस, नगर में एक संक्रामक रोग का वायरस फैल रहा है, इसका कोई प्रतिरक्षी टीका उपलब्ध नहीं है, अतः जितने लोग संक्रमित होंगे उतनी ही तेजी से वो फैलता जाएगा, इसलिए निम्न में से कौन सा आरेख इसके फैलाव को प्रदर्शित करेगा? कृपया ग्राफ का वर्णन करना संभव नहीं है, आप अपने विषय विशेषज्ञ से संपर्क कीजिए। इसका उत्तर दिया गया है, प्रश्न से चूँकि जितने ही लोग संक्रमित होंगे उतने ही तेजी से ये फैलता जाएगा, अतः संक्रमण का समय के साथ आरेख चरघातांकीय वर्धमान ग्राफ होगा। प्रश्न ग्यारह, यदि एक धावक का चाल समय आरेख बगल के चित्र में प्रदर्शित है तो उसका दूरी समय आरेख कौन सा होगा? कृपया चित्र के विषय में जानकारी के लिए आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिए। इसका वर्णन संभव नहीं है। उत्तर है, चूँकि पहले कुछ समय तक चाल नियत है, अतः दूरी रैखिक रूप से बढ़ेगी, फिर अगले समय अंतराल में चाल शून्य है, अतः दूरी नियत हो जाएगी, अर्थात दूरी बढ़ना रुक जाएगा और पुनः अगले समय अंतराल में दूरी बढ़ने लगेगी। प्रश्न बारह, यदि एक धावक का चाल समय आरेख चित्र में प्रदर्शित है तो उसका दूरी समय आरेख क्या होगा? कृपया ग्राफ के विषय में जानकारी के लिए आप अपने विषय विशेषज्ञ से संपर्क कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार है, चूँकि चाल नियत दर से बढ़ रही है, अतः दूरी चर घातांकीय दर से बढ़ेगी। पृष्ठ 119। प्रश्न तेरह, एक व्यक्ति बिंदु ए से बिंदु बी, फिर सी, फिर डी होते हुए पुनः बिंदु ए पर पहुँचता है। ए से बी की दूरी, बी से सी की दूरी, सी से डी की दूरी और डी से ए की दूरी चारों समान हैं और इन्हें तय करने में उसे समय भी।